वेतन विसंगती और आप्रेटरों को नियम बना कर एक निश्चित विभाग में सम्वीलियन कर निमिती करन की जाने की मांग को लेकर कंप्यूटर आप्रेटर संगने की चर्चा वहीं 29 जुलाई से आप्रेटर काम बन कर तीन दीवसी हर्ताल पर रहने की चेतावने दिये हैं बीतिक कई वर्षों से 36 गर समर्थन मुली धान खरीदी कंप्यूटर आप्रेटर संग के लोगों द्वारा जायज मांगों को लेकर शासन प्रशासन से गुहार लगाते हुए इसकी मांग की जा रही है बावजूद इसके ना तो समय में इन्हें वेतन मिल पाता है और ना ह पारे करताओं ने अपनी अहम बैठक बुला कर मांगे नहीं जाने पर 29 जुलाई सोमवार से अनिश्चित कालिन हर्ताल पर बैठकर काम बंद कलम बंद करने का अभान किया गोर तलब है कि 36 समर्थन मुल इधान खरीदी कंप्रिटर आपरेटर संग ने बताया कि 7 मां से आपरेटरों को वेतन नहीं मिल रहा है इसे लेकर आपरेटरों ने नाराजगी जताई है आपरेटरों ने कहा हर्ताल के बाद भी मांग पूरी नहीं हुई तो अनिश्चित कालिन हर्ताल पर चले जाएंगे इज़रान संग के लोग सोमवार से रायपूर में धना प्रदर्शन कर अपनी आवाज सरकार तक पहुँचाएंगे आपको बता दें संग के द्वारा तीन दीवसी धना प्रदर्शन वमांग पूरी नहीं होने पर अनिश्चित काली नांदूलन का भी आवान किया गया है गोर दलब है कि अपनी दो सुतरी मांग को लेकर अब कम्पिटर आउपरेटर संग ने मोड़चा खोल लिया है जिसमें उन्होंने समवीदा 27 प्रतिशत वेतन वृद्धी कर 23,350 उर्पे वेतन मांदिया जाए एवं बोनस भत्ता भविश्चिनी धी लागू किया जाए इसके साथ ही कम्पिटरी कृद धान खरिदी की स्थापना 2007 से की गई प्रतम नियुकती दिनांक के अनुसार समस्त अप्रेटरों को नियम बनाकर एक निश्चित विभाग में समवीलियन कर निमिती करन किया जाने की भी मांग रखी इस संबन में संग के प्रतिकारियों ने प्रतिक्रिया दी साल भर में आता है हुमारे एकॉंट में आना चीए वह भी नहीं आ पा रहा है इसके करन दिक्कतों का सामना करना पड़ रहे है अगर हम लोग की संख्या बोले जाया तो 87 है और अभी हम लोग के हर्ताल में जाने से सुसाइटी का जो में रीड की हड़ी है वह कंप्यूटर उपरेटर है इससे बहुं सारा काम प्रभाव होगा जैसे कि किसान अभी नगत है नगत ले नहीं पाएगा क्योंकि नगत कर समय हमीं लोग करते हैं आपका पेश कमटर जिसके लिए उत्रीश के लिए उत्रीश पुरुषकार मिला है चातिस गर में दूर्ग जीले को वह का पूरी तरीके से धस्त हो जाएगा आपका अभी मुख्य काम चाह रहे हैं प्रधान मंतरी फसल वीमा योजना वो पूरी तरीके से ढप हो जाएगा क्योंकि वह काम का भी संचालन हमीं लोग के द्वारा किया जाता है मतलब सासन की जीतने भी योजना आए हैं पूरा कार्य तो इस वजह से उम्र भी हो गया है कि हम लोग आगे फाम भर सकते हैं और नहीं पीछे जा सकते हैं तो हमारी मार्स से ही मांग है कि अब 17 वर्सों के जो मेहनात को निमिति करन के रुप में दिया जाए तो आज हम लोग पुरा दूर्ग जीला के जो आपरेटर है यहां पी इकठा होके अपनी समस्याओं को साज़ा किये हैं बस यही है सर और कुछ नहीं ACN News के लिए दुर्ग से नसीम फारुकी की रिपोर्ट